द्रम पुजा पाट के सभी दर्शोंगों जया स्री क्रिश्ना मितनों आये जानते हैं स्राध मंत्र स्राध के अंदर प्रियोग किये जाने वाले मंत्र कौन-कौन से हैं खुद कर सकते हैं वो विधी और वो कारे में उप्योग में आहने वाले शुक्ष्म मंत्र हैं, आज के वडियो में बताएंगे, आईए शुरू करते हैं इस राध में कौन से मंत्र हैं, सबसे पहले तो पंच बली करम गोगरास निकालना, उसके लिए मंत्र चोटे-चोटे शुक्ष्मंत्रों का प्रियोग कर कर सकते हैं पहले तो आप शंकल्प लें कि मैं किस लिए पन्च बली अक्रम कर रहा हूं गोगराश निकाल रहा हूं तो शंकल्प के अंदर मुगहता अगर आपको संस्कृत में संकल्प आता हो तो शंसृत्त का नई अन्दी में बोले कि मैं अपने पिताजी के लिए इस महाले इसराद के अंदर ये पंच बली निकाल रहा हूं जिसमें इदम गो भेनमा अर्था दिये गाय के लिए इदम काके भ्योनमा ये कोई के लिए इदम स्वाने भ्योनमा ये कुत्ते के लिए इदम कीट पतंगादी भ्योनमा ये क के लिए मकोडे के लिए पांच को कि अखिसीज़ में भुज़ेंद में प्रामन को ये अकशी गरीब से हेने उसके अपरांध क़ जबरामन में को तिलक करने कर दें अगर ब्रामन को पोजन करा रहें तो सिलक करने का मंत्री सिंधुकृ अब रों आई बटन अगर आपको समझ में आता तो आई बटन में भी दिया जा रहा हैं कि ब्रामन को भुजन करा करके तिलक करने का मंत्र है कि उसके उपरान्त सबसे ज़्यादा पित्र स्तौत्र का पाट किया जाता है आप यदि किसी भी तरीके से या किसी का भी स्राद निकाल दें तो उस दिन अगर पित्रों के इसी स्तोत्र का पाट करते हैं तो पित्र आपके प्रसुन देते हैं तो पित्र श्तोत्र के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है ज्यादे से ज्यादा हो सके तो एक बार पित्र श्तोत्र का पाट जरूर करें श्राद पूरी पक्षमे करें तो और बढ़िया अतिवत्तम इसके उप्रांथ मंत्र पित्रों को प्रसुन करने वाला मंत्र जो के पित्र घाइतरी मंत्र के नाम से जाना जाता हैं। उसका जादा से जादा ज्यादा से ज्यादा पाट करें उचारण करें एक स्लोक है मात्र ओम दिवता भे पित्र बेश्य मायोग भे आपको नहीं आता हो तो उसका लिंक नीचे दिया जा रहा है पित्र को प्रसंद करने वाला मंत्र पित्र कायतरी मंत्र है को यहीं पर इन के यह चोटे-चोटे इन करों में चोटे-चोटे मंत्र आपके पित्रों को प्रसंद करने वाले आपके मन्नों कामला को पूरिव करने वाले इस याशा के साथ सभी को जै स्री कृिष्ण ए